सो फर्स्ट टॉपिक से स्टार्ट करते हैं। लाइक फर्स्ट टॉपिक में हम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज जो हमारे पास है उनके बीच में आपस में रिलेशन देखेंगे कि आपस में वो क्या रिलेट करते हैं। लाइक like, सबसे पहले हमने एक हेक्सागन लिया। हेक्सागन में ऑब्वियसली छः कॉर्नर्स होंगे हमारे पास और रेशियो भी हमारे पास छः ही होते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज। अब हमें क्या करना है, अब हमें सिर्फ एक फॉर्मूला याद रखना है, दैट इज़ एक जो टेन थीटा होता है वो किसके इक्वल होता है, वो होता है sine theta divided by cos theta. इसे हमें याद रखना है। सो, अगर हम लिखें दैट इज़ टेन थीटा, ये किसके इक्वल आएगा, अगर हम इसे इस हेक्सागन पर रिप्रेजेंट करना चाहें तो हम इसे किस टाइप से रिप्रेजेंट करेंगे। सबसे पहले हम लिख लेते हैं tan theta. So tan theta को हम लिखते हैं इस जगह पर। नेक्स्ट, ये किसके इक्वल होता है, sine theta divided by cos theta. ये चीज़ हमारे पास फर्स्ट है, दैट इज टेन थीटा जो होता है वो इक्वल होता है यहाँ पर sine theta divided by cos theta के। ये चीज़ हमें यहाँ पर याद रखनी भी है और ये सिर्फ बेसिक फॉर्मूला है। अगर आपको ये फॉर्मूला याद है तो आप ट्रिग्नोमेट्री के कोई भी फॉर्मूले याद रख सकते हैं। नेक्स्ट, अब बात करते हैं, सिर्फ तीन रेशियोज तो होते नहीं है एक ट्रिग्नोमेट्रिक जो रेशियोज हमने पढ़े वो टोटल छः होते हैं। अब यहाँ पर तो हमने तीन ही रेशियोज लिखे हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट चीज़ हमें ये पता होनी चाहिए कि टेन का ऑपोजिट कौन होता है, और वी कैन से टेन का रेसिप्रोकल कौन होता है, कॉस का रेसिप्रोकल कौन होता है, साइन का रेसिप्रोकल कौन होता है। अगर हम देखें तो ये तो इजीली याद रह जाता है कि जो टेन का रेसिप्रोकल होता है वो होता है कॉट, साइन का जो रेसिप्रोकल होता है वो होता है कोसेक, एंड कॉस का जो रेसिप्रोकल होता है वो होता है सेक। बट हम कभी-कभी ये कंफ्यूज हो जाते हैं कि सेक जो है वो साइन का रेसिप्रोकल है या जो कोस है उसका रेसिप्रोकल है। तो इस चीज़ को हम कैसे याद रख सकते हैं, हेक्सागन में हमेशा जो तीनों सीज होते हैं, लाइक अगर हम सी देखें यहाँ पर कौन-कौन से हैं, ये तीन सी हमारे हैं, तो इस हेक्सागन में ये एक ही साइड आते हैं, एक साथ आते हैं ये तीनों सीज हमेशा। तो उस अकॉर्डिंग हम ये कह सकते हैं कि जो साइन का रेसिप्रोकल होता है वो कोसेक होता है। टेन का तो आप रेसिप्रोकल इजीली याद रख लेते हैं कि वो कॉट होता है। अब इन्हें लिख देते हैं like cot theta, cosec theta and sec theta. ये हमारे पास अब यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज आ गए जो हमें इस हेक्सागन में रिप्रेजेंट करने थे। सो, इस टाइप से हम सबसे पहले ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज को करेंगे रिप्रेजेंट। नेक्स्ट नेक्स्ट चीज़ हमें पत, क्या पता है, यहाँ पर एक फॉर्मूला पता है, उस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग क्या हो रहा है कि जो ये टेन है, यानी कि अगर आप इस टेन को देखें तो ये किसके इक्वल है, next divided by third one, यानी कि जो ये फर्स्ट है वो किसके इक्वल है, सेकंड डिवाइडेड बाय थर्ड। ये चीज़ हमें याद रखनी है। अगर आप चाहे यहाँ पर क्लॉकवाइज मूव करें या फिर ये हो गया क्लॉकवाइज मूव करें, या फिर एक तरह से अगर आप एंटी क्लॉकवाइज भी मूव करें तो भी हमेशा ये होगा, यहाँ पर जो फर्स्ट होगा वो इक्वल होगा सेकंड डिवाइडेड बाय थर्ड। और इस अकॉर्डिंग हम यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज़ में आपस में कुछ रिलेशनशिप डेवलप कर लेते हैं। लाइक हम इसे लिख लेंगे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज़ में फर्स्ट हेक्सागन में हमने क्या सीखा कि जो फर्स्ट होगा वो इक्वल होगा second ratio divided by third ratio. ये इंपॉर्टेंट चीज़ है इस जगह पर, अगर आपको ट्रिग्नोमेट्रिक जो फॉर्मूलेज हैं उनका रिलेशन याद रखना है तो यहाँ पर देखते हैं। एक बार हम क्लॉकवाइज भी चेक करेंगे और एक बार एंटी क्लॉकवाइज भी यहाँ पर चेक कर लेंगे। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पर देखें तो फर्स्ट हम यहाँ पर क्लियरली देख पाएंगे कि जो टेन थीटा है, यानी कि ये अगर फर्स्ट है हम मार्क कर लेते हैं ये वन टू थ्री, यानी कि वन जो होगा वो इक्वल होगा टू डिवाइडेड बाय थ्री, यानी कि पहला फॉर्मूला हम लिख सकते हैं टेन थीटा जो होगा वो इक्वल होगा sine theta divided by cos theta. ये हो गया हमारा फर्स्ट फॉर्मूला यहाँ पर। नेक्स्ट इसी तरह अगर हम अब और फॉर्मूले यहाँ पर बनाने की कोशिश करें तो वो भी कुछ इसी तरह यहाँ पर फॉर्म हो सकते हैं। लाइक सेकंड पर आ जाते हैं। इसके बाद अगर हम देखें कि साइन थीटा किसके इक्वल होता है तो उस लिख लेते हैं सेकंड। हमें क्या चेक करना है, साइन थीटा, तो वन टू थ्री, यानी कि जो साइन थीटा है वो इक्वल होगा cos theta divided by cot theta. So हम इसे उसी अकॉर्डिंग लिख लेंगे, that is sine theta equal cos theta divided by cot theta. Third, third अगर हम कॉस थीटा चेक करें ये किसके इक्वल होगा। नेक्स्ट ये हो गया हमारा वन, ये टू, ये थ्री, तो कॉस थीटा जो होगा वो इक्वल होगा इस अकॉर्डिंग अगर हम लिखेंगे, that is third अगर फॉर्मूला देखें तो जो कॉस थीटा होगा वो इक्वल होगा यहाँ पर cot theta divided by cosec theta. So तीन फॉर्मूला यहाँ आपने पुट कर दिए हैं। इसी अकॉर्डिंग अगर हम फोर्थ देखें तो फोर्थ में यहाँ पर कॉट थीटा है, तो फोर्थ फॉर्मूला भी अगर हम यहाँ पर लिखना चाहें तो वो भी बहुत इजीली आ जाएगा। लाइक कॉट थीटा इस बार वन हो जाएगा, तो वन टू थ्री, यानी कि कॉट थीटा इक्वल होगा cosec theta divided by sec theta. So cot theta हमारा इक्वल आ जाएगा यहाँ से cosec theta divided by sec theta. Next sec theta आप चेक कर लेते हैं। सो फिफ्थ फॉर्मूला अगर हम देखें तो ये होगा वन, ये होगा टू, ये होगा थ्री। सो हम कह सकते हैं कि सेक थीटा जो होगा वो इक्वल होगा, that is sec theta जो है वो इक्वल होगा यहाँ पर अगर हम डायरेक्टली लिखें तो ये इक्वल आएगा tan theta divided by sine theta. So ये हमने कुछ फॉर्मूले यहाँ पर लिख लिए हैं। अब एक बार देख लेते हैं कौन सा रह गया। यहाँ पर कोसेक बच गया, तो कोसेक अगर हम देखें तो कोसेक थीटा यानी कि ये वन हो जाएगा, नेक्स्ट सेक टू आएगा और टेन आ जाएगा थ्री। सो कोसेक थीटा यहाँ पर इक्वल होगा, that is हम डायरेक्टली से भी लिख लेंगे sixth, cosec theta equal sec theta divided by tan theta. ये तो हो गई बात जब आप कैसे मूव कर रहे थे, किस डायरेक्शन में। अब हम मूव करें, हम मूव करें यहाँ पर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, यानी कि अगर हम क्लॉकवाइज मूव करते हैं तो ये सारे फॉर्मूले हमारे पास यहाँ पर आ जाएंगे। यानी कि ये सारे फॉर्मूले कौन सी डायरेक्शन के हैं नीचे लिख लेते हैं हम, that is clockwise अगर इस हेक्सागन में हम मूव करते हैं तो इस टाइप से ये फॉर्मूले हमारे पास आ जाएंगे। लेकिन क्या हम सिर्फ क्लॉकवाइज मूव कर सकते हैं? क्यों हम एंटी क्लॉकवाइज मूव नहीं कर सकते? ऑफ कोर्स कर सकते हैं। अब अगर आप एंटी क्लॉकवाइज भी मूव करेंगे तो भी इसी टाइप से फॉर्मूले आपको बनाने होंगे। लाइक आपने सीखा था कि वन जो होगा वो टू डिवाइडेड बाय थ्री के इक्वल होगा। सो इस अकॉर्डिंग अगर हम दोबारा टेन से ही स्टार्ट करें, लाइक हम लिख लेते हैं हम किसे किसे यहाँ पर लेने वाले हैं। फर्स्ट तो हम लेंगे टेन थीटा, सेकंड आएगा हमारे पास साइन थीटा, थर्ड आएगा हमारे पास कॉस थीटा, नेक्स्ट आएगा हमारे पास cot theta, next sec theta and last हम चेक कर लेंगे एक बार कोसेक थीटा कि कोसेक थीटा किसके इक्वल होता है, कोसेक थीटा। तो स्टार्ट करते हैं। अगर हम यहाँ पर देखें टेन थीटा, अब हमें एंटी क्लॉकवाइज मूव करना है तो टेन थीटा अगर हम वन रखें तो ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा थ्री। सो हम कह सकते हैं टेन थीटा जो होगा वो इक्वल होगा sec theta divided by cosec theta. So हम इसे लिख लेंगे, टेन थीटा जो है वो इक्वल होगा sec theta divided by cosec theta. Same इसी तरह से नेक्स्ट अगर हम देखें तो नेक्स्ट हमारे पास है यहाँ पर साइन थीटा। साइन थीटा अगर हम वन रखें तो ये होगा टू, ये होगा थ्री। सो साइन थीटा जो होगा हमारा वो इक्वल होगा tan theta divided by sec theta, that is इसे भी हम लिख लेंगे, ये भी इक्वल होगा tan theta divided by sec theta. Cos theta भी सेम इसी तरह से अगर हम चेक करेंगे तो ये इक्वल आएगा हमारा sine theta divided by tan theta. Next next हमारे पास बच गए तीन ratio, that is cot, sec and cosec.
सो कॉट सेक और कोसेक को भी हम इन्हीं के अकॉर्डिंग लिख लेंगे। सो, अगर हम एंटी क्लॉकवाइज मूव करें और कॉट देखें तो ये हो जाएगा वन, ये होगा टू, ये हो जाएगा थ्री। सो हम लिख सकते हैं कि कॉट थीटा जो होगा वो इक्वल होगा cos theta divided by sine theta. So cot theta equal होगा cos theta divided by sine theta. Next next अगर हम देखें तो कोसेक और सेक हमारे पास है, तो एक बार सेक को देख लेते हैं। सेक को अगर हम वन रखें तो ये टू, ये थ्री। सो वन इक्वल होता है two divided by three. So इसे हम लिख देंगे सेक थीटा जो होगा वो इक्वल होगा cosec theta divided by cot theta. So ये आएगा जो सेक थीटा इक्वल होगा, ये इक्वल होगा cosec theta divided by cot theta. Next last हमारे पास है कोसेक थीटा। कोसेक थीटा को अगर हम वन रखते हैं यहाँ पर तो टू ये आ जाएगा और ये आ जाएगा थ्री। सो इस अकॉर्डिंग हमारे पास आ जाएगा यहाँ पर cosec theta equal cot theta divided by cos theta. So हम इसे लिख देंगे that is cosec theta equal cot theta divided by cos theta. So ये हो गए हमारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज के बीच में आपस में क्या रिलेशनशिप होती है और ये हम कैसे मूव करें। यहाँ पर हमने मूव करा एंटी क्लॉक वाइज डायरेक्शन में। सो, हम यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करें और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करने की वजह से हमें ये कुछ फॉर्मूले मिले हैं और we can say relation हमें यहाँ पर दिखा है। सो, एक बार इसे दोबारा रिवाइज कर लेते हैं, देख लेते हैं कि क्या क्या हमारे पास फॉर्मूला है हेक्सागन से। सो, हमें क्या करना है, सिर्फ वन टू थ्री का यूज़ करना है। तो वन टू थ्री हम चाहे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करें चाहे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करें, हमेशा वन जो होगा वो टू डिवाइडेड बाय थ्री के इक्वल होगा। नेक्स्ट नेक्स्ट इसी अकॉर्डिंग हम फॉर्मूले यहाँ पर डिराइव कर लेंगे एक तरह से। और इन फॉर्मूले का यूज़ कहाँ होता है, इन फॉर्मूले का यूज़ होगा मैक्सिमम जब आप बहुत सारी चीज़ें प्रूफ करेंगे। प्रूविंग में इन फॉर्मूलेज का बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला है। सो ये था इसका ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज़ के बीच में रिलेशनशिप का फर्स्ट पार्ट। इसी तरह से हम अब इन्हीं रेशियोज़ का यूज़ करके इसका सेकंड पार्ट भी यहाँ पर डिराइव करेंगे और सेकंड पार्ट भी यहाँ पर देखेंगे।